जंगल में मौसम बदल रहा था। ठंड के मौसम के बाद अब गर्मी का मौसम आ रहा था। सभी पक्षी ये जानते थे कि गर्मियों के मौसम में बारिशें भी ज़्यादा होती हैं, इसलिए अब पक्षियों को चिंता थी कि वो अपने घरों को मजबूत कर लें। रानो चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया भी उसी जंगल में रहती थीं। चिड़िया गुड़िया से कहती है, गुड़िया चलो हम लकड़ियाँ ले आए। सबने अपना अपना पक्का घर बना लिया है। अगर बारिश शुरू हो गई तो मुसीबत बन जाएगी। मम्मा, इस बार आप मुझे भी घर बनाना सिखा देना। हाँ बेटी, अब आपके सीखने के दिन हैं। फिर वो माँ बेटी जंगल से घर बनाने के लिए लकड़ियाँ लेने चली जाती हैं। गुड़िया बेटी, सूखी और मजबूत लकड़ियों की खोज करो। मम्मा, आप सूखा घास ढूंढें और मैं लकड़ियाँ ढूंढती हूँ। फिर गुड़िया जैसे ही थोड़ा आगे जाती है, उसे एक गठरी सूखी लकड़ियों की मिलती है, जिसे देखकर गुड़िया बहुत खुश होती है और अपनी मम्मा को आवाज़ देती है। मम्मा मम्मा जल्दी आए, मुझे कटी हुई मजबूत लकड़ियाँ मिल गई हैं। मम्मा चिड़िया भी वहाँ आ जाती है। गुड़िया बेटी, ये लकड़ियाँ तो किसी ने काट कर रखी हुई हैं। लगता है कोई पक्षी ये लकड़ियाँ यहाँ रखकर भूल गया है। चलो हम यही लकड़ियाँ ले जाते हैं। फिर मम्मा चिड़िया और उसकी बेटी वो लकड़ियों का गट्ठा उठाकर वहाँ से चली जाती हैं। वापस जाकर वो दोनों माँ बेटी अपना घर बनाना शुरू करती हैं। गुड़िया बेटी, ऐसे पहले बड़ी लकड़ियों को जोड़ लेते हैं और छोटी लकड़ियाँ ऊपर रखते हैं। और मम्मा, सूखा घास किस काम आएगा? उसे घर की छत में लगाएंगे। ऐसे वो माँ बेटी अपना घर बना रही थीं। कालू, हम लुट गए, हम लुट गए, हमारी लकड़ियाँ कोई उठा कर ले गया।
कौन हो सकता है वो जिसने कालू कौवे की लकड़ियां चुराई हैं? मैं छोड़ूंगा नहीं उसे, मैं ढूंढ लूंगा।
अब जल्दी से चलो, मैंने बड़ी मुश्किल से वो लकड़ियाँ काटी थी। कौवा और कौवी दूसरे पक्षियों से लकड़ियों का पूछने जाते हैं। कबूतर, नदी के पास मैंने लकड़ियों का एक गट्ठा काट कर रखा था, कहीं तुमने तो नहीं उठाया?
नहीं नहीं गोरी, तुम देख सकती हो, मैंने तो अपना घर दो दिन पहले ही बना लिया था। आप चिड़िया से पूछें, चिड़िया आज अपना घर बना रही है। अगर चिड़िया आज अपना घर बना रही है तो फिर हमारी लकड़ियां चिड़िया ने ही उठाई होंगी।
गोरी और कालू भागे भागे चिड़िया के पास जाते हैं। चिड़िया ने तो उन लकड़ियों से अपना घर भी बना लिया था। जब कौवे वहाँ आते हैं।
यही है हमारी लकड़ियाँ, यही है। गोरी, मैंने पहचान ली है अपनी लकड़ियाँ।
कौवे भैया, क्या हुआ? कौन सी लकड़ियाँ?
इतनी मासूम ना बनो, नदी के पास से जो लकड़ियाँ तुम उठा कर लाई हो वो मैंने काट कर रखी थी।
हाँ गोरी बहन, मैं और गुड़िया आज लकड़ियाँ लेने गई थी और वो लकड़ियों का गट्ठा नदी के पास पड़ा था। मैं समझी कि कोई पक्षी रखकर भूल गया होगा।
तो फिर अब तुम भागो यहाँ से, मेरी लकड़ियों से घर बनाकर बड़ी अकड़ कर बैठी हुई हो।
गोरी आंटी, हमने बड़ी मेहनत से घर बनाया है, हम आपको नई लकड़ियाँ ला देंगे। प्लीज हमसे हमारा घर तो ना छीनो।
मैं एक लगाऊंगा, अगर ये लकड़ियाँ हमारी थी तो घर भी हमारा ही हुआ।
गुड़िया बेटी, गलती हो गई, अगर पहले पता होता तो हम वो लकड़ियाँ ना उठाती।
जो भी है, अब ये घर हमारा है और तुम अपने लिए और नया घर बना लो।
चिड़िया जानती थी कि गोरी कौवी कहाँ मानेगी, इसलिए चिड़िया अपनी बेटी को साथ लेकर वहाँ से चली जाती है।
<laughs> कालू, अच्छा ही हुआ जो ये चिड़िया हमारी काटी हुई लकड़ियाँ उठा लाई, बना बनाया घर मिल गया हमें।
गुड़िया बेटी, अब नई लकड़ियाँ तो बहुत मुश्किल से मिलेंगी। आप जाओ और अपनी नानों को बुला कर लाओ। आपकी नानों को मिट्टी का घर बनाना आता है। हम इस साल अपने लिए मिट्टी का घर ही बना लेते हैं। मम्मा, क्या नानो मिट्टी का घर बना लेगी? हाँ गुड़िया, आप जाएं और नानों को बुला लाएं।
फिर गुड़िया अपनी नानों को बुलाने चली जाती है। गुड़िया बेटी, कैसे आई हो? आपकी मम्मा तो ठीक हैं।
फिर गुड़िया अपनी नानों को सारी बात बताती है।
इसमें गलती तो आपकी है बेटी, जो आपने किसी की लकड़ियाँ उठाई। चलें, अब मैं आपके साथ चलती हूँ।
फिर गुड़िया अपनी नानों को साथ लेकर आ जाती है।
बेटी चुप कर जाएं, रोने से कुछ नहीं होगा। मुझे गुड़िया ने सब बताया है। मैं अभी आपको मिट्टी का घर बना देती हूँ।
माँ, वो देखें सामने, मैंने कितना सुंदर घर बनाया था।
अब छोड़ें, जो हुआ उसे भूल जाएं। आप और गुड़िया मुझे गीली मट्टी दें। फिर वो सब मट्टी के घर का काम शुरू करती हैं। कालू, देखो देखो, अब छोटी चिड़िया अपने लिए मट्टी का घर बना रही है।
गोरी, मुझे मट्टी के घर में रहना बहुत अच्छा लगता है।
ये कौन सा बड़ी बात है, जब चिड़िया अपना मट्टी का घर बना लेगी तो हम उसे ये घर देकर उससे मट्टी का घर छीन लेंगे। सारा दिन काम करने के बाद गुड़िया की नानो गुड़िया के लिए एक बहुत ही सुंदर मट्टी का घर बना लेती है। ये घर देखने में तो सुंदर है, मगर बेटी बारिश के पानी में ये घर टूट भी सकता है। माँ, हम कुछ दिनों तक लकड़ियाँ लगाकर इस घर को मजबूत कर लेंगे। फिर ऐसे गुड़िया की नानो वापस अपने जंगल चली जाती है। वो माँ बेटी आज बहुत थकी हुई थी, इसलिए वो जल्द ही सो जाती हैं। दो तीन दिन ऐसे ही गुजर जाते हैं। फिर एक दिन गोरी कालू से कहती है, कालू, चिड़िया का मट्टी का घर गर्मी में बहुत ठंडा होगा। चलो हम चिड़िया से वो घर छीनकर उसे ये लकड़ियों का घर दे देते हैं। फिर कौवा और कौवी रानो चिड़िया के पास जाते हैं। चिड़िया, मुझे बहुत अफसोस है कि आप मट्टी के घर में रह रही हो। आप ऐसा करें कि अपना लकड़ियों का घर वापस ले लो और हमें ये मट्टी का घर दे दो। नहीं, अब हम ऐसा नहीं करेंगे। मगर मम्मा चिड़िया जानती थी कि वो लकड़ियों का घर तो बहुत मजबूत है और ये मट्टी का घर बारिश के पानी से टूट जाएगा। ये घर बहुत सुंदर है, अगर आपको ये अच्छा लगता है तो आप ये घर ले लें और हमें वो लकड़ियों वाला ही दे दें। हाँ, मगर अब हम वो घर आपको वापस नहीं करेंगे।
ठीक है।
फिर चिड़िया लकड़ियों के घर में चली जाती है। शाम हो जाती है। आसमान पर बादल भी गहरे थे, बारिश भी होने वाली थी। कालू जी, मट्टी का घर बहुत ठंडा है, मुझे इस घर में रहने का बहुत मजा आ रहा है।
हाँ, चलो अब सो जाएं।
फिर कौवा और कौवी सो जाते हैं। आधी रात को तेज बारिश शुरू हो जाती है और कौवों का मट्टी का घर पानी से टूटकर गिर जाता है। हाय कालू, मैं मर गई, मेरा पंख टूट गया।
गोरी, मेरी टांग भी टूट गई है। हमें किसी बुरे काम की सजा मिली है।
जो हमने चिड़िया से किया, हमें उसी की सजा मिली है कालू। फिर ऐसे वो दोनों घर के नीचे दबे हुए रो रहे थे। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि जो किसी का बुरा करता है उसका भी हमेशा बुरा ही होता है। वो चिड़िया ऊंचे पेड़ पर अपने तिनकों के घोंसले में बैठी हुई थी, क्योंकि कुछ ही दिन पहले उसका पक्का लकड़ियों का घर तेज हवा से टूट गया था और अब उसके पास समय नहीं था कि वो अपना नया घर बना सके। पास में ही एक कौवा और एक कौवी रहते थे, जिनका घर पक्का था और लकड़ियों से बना हुआ था। कालू जी, पूरे चार बच्चे निकले हैं उस छोटी चिड़िया के अंडों से, और तुम्हें तो पता है वो चिड़िया आसपास का सारा दाना खा जाती है, और अब अगर उसके बच्चे भी बड़े हो गए तो फिर तो हमें भूखे ही मरना पड़ेगा, और मेरा जग्गू कैसे भूखा रहेगा।
गोरी, मुझे भी यही चिंता खाई जा रही है। अब तो हमें उस चिड़िया का कुछ ना कुछ तो करना ही होगा। मेरे पास एक उपाय है, तुम जग्गू का ध्यान रखना और मैं जाता हूँ चिड़िया के पास।
और फिर कालू कौवा चिड़िया की तरफ जाता है।
चिड़िया बहन, कैसी हो? क्या हो रहा है?
कालू भैया, मैं तो बस दाने को जाने ही वाली थी, मेरे बच्चे भूखे हैं।
चिड़िया, आजकल जंगल में एक चील आती है। अगर उस चील ने तुम्हारे बच्चे ऐसे देख लिए तो वो तो तुम्हारे बच्चे खा जाएगी।
हाय, मैं मर गई, मैंने तो कभी नहीं देखा उस चील को।
वो छुप कर आती है, लेकिन तुम चिंतित ना होना। जब चिड़िया तुम भोजन लेने जाओ तो बच्चों के पास मुझे छोड़ जाया करो, मैं तुम्हारे बच्चों का ध्यान रख लिया करूँगा, और तुम वापस आते समय मेरे लिए थोड़ा दाना ले आया करना।
चिड़िया तो कौवे की बात सुनकर बहुत खुश होती है और वो कौवे को अपने घोंसले में छोड़कर भोजन की खोज में निकल जाती है।
अब तो इन बच्चों को चील खाएगी, लेकिन मुझे तो पता नहीं कि चील कहाँ रहती है। हाँ, मैं ऐसा करता हूँ, गोरी को भेजता हूँ कि वो चील को बता दे कि बच्चे अकेले हैं, आए और आकर खा जाए इनको।
फिर कौवा बच्चों को छोड़कर तुरंत अपने घर जाता है।
गोरी, जल्दी जाओ और अपनी सहेली चील को बुला लाओ। चिड़िया भोजन लेने गई है और बच्चे घोंसले में अकेले ही हैं। जब चील बच्चे खा जाएगी तो फिर हम उस चिड़िया का भी अंत कर देंगे।
कालू, चिड़िया के आने से पहले पहले मैं लेकर आती हूँ अपनी सहेली को, तुम जग्गू का ध्यान रखना। और फिर गोरी चील को लेने चली जाती है। उसे चील के घर का पता था, इसलिए वो नदी के ऊपर से उड़ती हुई सीधी चील के घर की तरफ जाती है।
वो अभी थोड़ा दूर ही थी कि वो देखती है कि चील तो बैठी एक कौवे को मारकर खा रही थी और मज़े कर रही थी।
ये क्या, मेरी सहेली कौवे भी खाती है? लेकिन चील सहेली ने तो बताया था कि वो कभी कौवे नहीं खाती, तो फिर क्या ये मेरी सहेली मुझसे झूठ बोल रही थी? मुझे तो यहाँ से भागना होगा, मेरी सहेली बनी ही मुझे खाने के लिए होगी।
और फिर ये देख तो गोरी वहाँ से भाग जाती है।
कालू, कालू, मेरी सहेली चील तो मुझे भी धोखा दे रही थी, वो मुझे खाना चाहती थी, इसलिए वो मेरी सहेली बनी थी। जब मैं गई तो मैंने देखा कि चील एक कौवे को खा रही थी। परंतु गोरी, अब हम कैसे मारे उस चिड़िया के बच्चों को कि सांप भी मर जाए और लाठी भी न टूटे। अगर हम खुद मारे उन बच्चों को तो चिड़िया को पता चल जाएगा।
और फिर रात हो जाती है और कौवा और कौवी अपने बेटे के साथ अपने घर में सो जाते हैं। चिड़िया भी अपने चार छोटे छोटे बच्चों के साथ अपने तिनकों के घोंसले में सोई हुई थी। और फिर दूसरे रोज चिड़िया अपने बच्चों को साथ लेकर कौवे के घर जाती है। कौवे भैया, दरवाज़ा खोलें, मैं अपने बच्चों को आपके घर छोड़ने आई हूँ, मुझे भोजन लेने जाना है।
कालू, अब क्या करें, ये चिड़िया तो अपने बच्चे ही हमारे घर ले आई है। एक बार इसे अंदर तो आने दो।
और फिर कौवा दरवाज़ा खोलता है और चिड़िया कौवे के घर में चली जाती है। कौवे भैया, आप बच्चों के पास आए ही नहीं थे, मुझे देर हो रही थी, इसलिए मैं अपने बच्चे ही आपके पास ले आई हूँ।
चलो अब जाओ और शाम को भोजन लेती आना हमारे लिए।
चिड़िया वहाँ से चली जाती है।
कालू जी, अब कैसे जान छुड़ाएं इस चिड़िया से और इसके इतने ज्यादा बच्चों से? चुप करके बैठो, अब अगर शोर किया तो मैं तुम सबको चील के हवाले कर दूंगा।
और फिर वो बच्चे डर कर बैठ जाते हैं। चिड़िया नदी से पानी पीती है, अपना भोजन खाती है और अपने बच्चों के लिए और कौवे के लिए थोड़ा भोजन लेती है और घर वापस आ जाती है। कौवे भैया, ये लें भोजन, बस इतना ही मिला था, उसमें से आधा मैं आपके लिए ले आई हूँ। और फिर चिड़िया अपने बच्चों को लेकर वहाँ से चली जाती है। ये तो बहुत अच्छा हुआ जो कौवा मेरा दोस्त बनकर थोड़े भोजन के बदले में सारा दिन मेरे बच्चों की रक्षा करता है। चिड़िया खुद से ऐसे कहती है, लेकिन वो चिड़िया ये कब जानती थी कि वो कौवा तो उसके बच्चों को और उसे मारने के उपाय ढूंढ रहा है, वो तो ये सब नाटक कर रहा है। और फिर रात हो जाती है।
कालू जी, दिन दिन गुजरा जा रहा है और उस चिड़िया के बच्चे बड़े हो रहे हैं। कालू जी, तुम भी किसी काम के नहीं, या तो भगाओ उस चिड़िया को यहाँ से या फिर मार दो उस चिड़िया के बच्चे। अगर वो सब बड़े हो गए तो सारा दाना वो खा जाया करेंगे।
वो ऐसे बातें कर रहे थे कि आसमान पर बादल जोर से गरजता है।
कालू, बाहर तो बादल आ गए हैं, आसमान पर काली घटाएं छाई हुई हैं। और फिर तेज बारिश शुरू हो जाती है।
गोरी, जो हम ना कर सके वो इस बारिश ने कर दिया। अब तो भीगेंगे वो बच्चे इस बारिश में और मरेंगे।
बारिश बहुत तेज है, मैं अपने बच्चों को साथ लेकर अपने दोस्त कालू कौवे के घर चली जाती हूँ। वह जरूर ऐसे मौसम में मेरी मदद करेगा। वो चिड़िया कालू के घर की तरफ चली जाती है। कालू भैया, कालू भैया, बारिश बहुत तेज है, दरवाजा खोलें, मुझे अंदर आना है। कालू जी, अब खोलना देना दरवाजा, मरने दो उसे ऐसी तेज बारिश में।
चिड़िया, मैं इस समय तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। मेरा घर छोटा है और मेरा बेटा सोया हुआ है।
कालू भैया, ये आप क्या कह रहे हैं? आपको तो मेरे बच्चों की बहुत चिंता थी और अब ऐसे मौसम में जब मुझ पर परीक्षा आई तो अब आपने मुझसे मुंह मोड़ लिया।
चल भाग यहाँ से, आई बड़ी मेरी दोस्त बनकर। मैं पहले भी तुम्हें मारना चाहता था लेकिन मैं ऐसा ना कर सका और अब तो तुम्हें मारेगी ये बारिश, फिर मैं क्यों बचाऊं तुम्हें? भागो यहाँ से।
भाग भाग, हमें तंग ना करो। चिड़िया तो ये सब सुनकर बहुत दुखी हो जाती है। बारिश भी तेज थी, उसे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि ऐसी बारिश में वो कहाँ जाए। वो वहाँ से उड़ने ही वाली थी कि पास वाला पेड़ उसे आवाज देता है।
चिड़िया, मेरे तने में ये जो सुराख है, तुम इसे अपना घर बना लो और इसमें अपने बच्चों को साथ लेकर बैठ जाओ। ये छेद बाहर से छोटा है, अंदर से तो ये एक बड़े घर जितना है।
चिड़िया ये सुनकर बहुत खुश होती है और चिड़िया उस छेद में चली जाती है। वो छेद तो अंदर से बहुत बड़ा था, पूरा घर बना हुआ था उस छेद में और गर्म भी। एक तरफ फल पड़े हुए थे। चिड़िया वो फल खाती है और अपने बच्चों को खिलाती है और फिर उस छेद में बैठकर मौसम के मजे लेने लगती है। बारिश तो बहुत तेज थी, परंतु चिड़िया को अब बारिश की कोई चिंता ना थी। लेकिन ज़्यादा बारिश होने के कारण जंगल में तो बाढ़ आ जाती है और कौवे का घर तो था भी जमीन पर ही और उसमें पानी चला जाता है। कौवे का सारा अनाज पानी में बह जाता है। हम तो चिड़िया को मारना चाहते थे, लेकिन हम खुद ही मर जाएंगे अब।
ऐसे मौसम में अब हम क्या करें?
और फिर उनका घर भी टूटकर पानी में बह जाता है। वो बैठे हुए थे कि चिड़िया की नज़र उन पर पड़ जाती है। चिड़िया जोर से आवाज लगाती है, कालू, कालू भैया, जल्दी इधर आ जाएं, मेरे पास आ जाएं।
ये चिड़िया अभी तक जिंदा है, ये हमें क्यों आवाज दे रही है? चलो जाकर देखते हैं।
आप मेरे घर में आ जाएं, मुझे ये घर मेरे भगवान ने दिया है, आप जरा अंदर आकर तो देखें। गोरी और कालू उस सुरक्षित घर को देखकर बहुत हैरान थे और सोच रहे थे कि उन्होंने कैसे कैसे चिड़िया को नुकसान पहुंचाना चाहा, लेकिन वो खुद ही बड़ी मुसीबत में फंस गए और फिर चिड़िया ने कैसे उनकी मदद की। वो चिड़िया से अपने किए की माफ़ी मांगते हैं।